नमस्कार, प्रस्तुत है मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई एक कहानी अलग्योझा। दोस्तों, अगर आपको मेरे चैनल के कंटेंट अच्छे लगते हो तो मैं आपसे अनुरोध करूंगी कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि मेरे द्वारा अपलोड की हुई कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद। तो आइए सुनते हैं अलग्योझा। भोला महतो ने पहली स्त्री के मर जाने के बाद दूसरी सगाई की तो उसके लड़के रघु के लिए बुरे दिन आ गए। रघु की उम्र उस समय केवल दस वर्ष की थी। चैन से गांव में गुल्ली डंडा खेलता फिरता था। माँ के आते ही चक्की में जुतना पड़ा। पन्ना रूपवती स्त्री थी और रूप और गर्व में चोली दामन का नाता है। वह अपने हाथों से कोई काम न करती। गोबर रघु निकालता, बैलों को सानी रघु देता, रघु ही झूठे बर्तन मांजता। भोला की आंखें कुछ ऐसी फिरी कि उससे रघु में सब बुराइयां ही बुराइयां नजर आती। पन्ना की बातों को वह प्राचीन मर्यादा अनुसार आंखें बंद करके मान लेता। रघु की शिकायतों की जरा भी परवाह न करता था। नतीजा यह हुआ कि रघु ने शिकायत करना ही छोड़ दिया। किसके सामने रोए? बाप ही नहीं, सारा गांव उसका दुश्मन था। बड़ा जिद्दी लड़का है। पन्ना को तो कुछ समझता ही नहीं। बेचारी उसको इतना दुलार करती है, खिलाती पिलाती है, उसका यही फल है। दूसरी औरत होती तो निबाह न होता। वह तो कहो कि पन्ना इतनी सीधी सादी है कि निबाह हो जाता है। सबल की शिकायतें सब सुनते हैं, दुर्बल की फरियाद कोई भी नहीं सुनता। रघु का हृदय माँ की ओर से दिन दिन कटता जाता था। यहाँ तक कि आठ साल गुजर गए और एक दिन भोला के नाम भी मृत्यु का संदेश आ पहुंचा। पन्ना के चार बच्चे थे, तीन बेटे और एक बेटी। इतना बड़ा खर्च और कमाने वाला कोई नहीं। रघु अब क्यों बात पूछने लगा? यह तो मानी हुई बात थी। अपनी स्त्री लाएगा और अलग रहेगा। स्त्री आकर और भी आग लगाएगी। पन्ना को चारों ओर अंधेरा ही दिखाई देता, पर कुछ भी हो वह रघु के आश्रित बनकर इस घर में न रहेगी। जिस घर में उसने राज किया उसमें अब लौंडी न बनेगी। जिस लौंडे को अपना गुलाम समझा उसका मुंह न ताकेगी। वह सुंदर थी, अवस्था अभी कुछ ज्यादा भी न थी, जवानी अपनी पूरी बहार पर थी। क्या वह कोई दूसरा घर नहीं कर सकती? यही होगा ना कि लोग हंसेंगे बला से। उसकी बिरादरी में क्या ऐसा नहीं होता? ब्राह्मण ठाकुर थोड़े ही थे कि नाक कट जाएगी। यह तो उन्हीं ऊंची जातों में होता है कि घर में चाहे जो करो, बाहर पर्दा ढका रहे। वह तो संसार को दिखाकर दूसरा घर कर सकती है, फिर वह रघु की दबैल बनकर क्यों रहे? भोला को मरे एक महीना गुजर चुका था। संध्या हो गई थी। पन्ना इसी चिंता में पड़ी हुई थी कि सहसा उसे ख्याल आया कि लड़के घर में नहीं है और यह बैलों के लौटने की बेला है, कहीं कोई लड़का उनके नीचे ना आ जाए। अब द्वार पर कौन है जो उनकी देखभाल करेगा? रघु को तो मेरे लड़के फूटी आंखों नहीं भाते, कभी हंसकर बोलता भी नहीं।
घर से बाहर निकली तो देखा रघु सामने झोपड़े के ऊपर बैठा ऊख की गंडेरिया बना रहा था। लड़के उसे घेरे खड़े हैं और छोटी लड़की उसकी गर्दन में हाथ डाले उसकी पीठ पर सवार होने की चेष्टा कर रही है। पन्ना को अपनी आंखों पर विश्वास न आया। यह तो आज नई बात है। शायद दुनिया को दिखाता है कि मैं अपने भाइयों को कितना चाहता हूँ और मन में छुरी छिपा रखी है। घात मिले तो जान ही ले ले। काला सांप है काला सांप। कठोर स्वर में बोली, तुम सबके सब वहां क्या करते हो? घर में जाओ, सांझ की बेला है, गोरू आते होंगे। रघु ने विनीत नेत्रों से देखकर कहा, मैं तो हूं ही काकी, डर किस बात का? बड़ा लड़का केदार बोला, काकी रघु दादा ने हमारे लिए दो गाड़ियां बना दी हैं। यह देख, एक पर हम और खन्नू बैठेंगे, दूसरी पर लक्ष्मण और झुनिया। दादा दोनों गाड़ियां खींचेंगे। यह कहकर वह कोने से दो छोटी छोटी गाड़ियां निकाल कर लाया। चार पहिए लगे थे, बैठने के लिए तख्ते और रोकने के लिए दोनों तरफ बाजू थे। पन्ना ने आश्चर्य से पूछा, यह गाड़ियां किसने बनाई? केदार ने चिढ़कर कहा, रघु दादा ने बनाई और किसने? भगत के घर से वसुला और रुखानी मांग लाए और चटपट बना दी। खूब दौड़ती है काकी, बैठ खन्नू मैं खींचूं। खन्नू गाड़ी में बैठ गया। केदार खींचने लगा। चर चर शोर हुआ, मानो गाड़ी भी इस खेल में लड़कों के साथ शरीक है। लक्ष्मण ने दूसरी गाड़ी में बैठकर कहा, दादा खींचो। रघु ने झुनिया को भी गाड़ी में बिठा दिया और गाड़ी खींचता हुआ दौड़ा। तीनों लड़के तालियां बजाने लगे। पन्ना चकित नेत्रों से यह दृश्य देख रही थी और सोच रही थी कि यह वही रघु है या कोई और। थोड़ी देर के बाद दोनों गाड़ियां लौटी। लड़के घर में जाकर इस यान यात्रा के अनुभव का बयान करने लगे। कितने खुश थे सब, मानो हवाई जहाज पर बैठकर आए हों। खन्नू ने कहा, काकी सब पेड़ दौड़ रहे थे। लक्ष्मण, और बचिया कैसी भागी? सब के सब दौड़ पड़ी। केदार, काकी रघु दादा दो दो गाड़ियां एक साथ खींच सकते हैं। झुनिया सबसे छोटी थी, उसकी व्यंजना शक्ति उछल कूद और नेत्रों तक ही परिमित थी। तालियां बजा बजा कर नाच रही थी। खन्नू, अब हमारे घर भी गाय आएगी काकी? रघु दादा ने गिरधारी से कहा है कि हमें गाय ला दो। गिरधारी बोला है कल लाऊंगा। केदार, तीन सेर दूध देती है काकी, खूब दूध पिएंगे। इतने में रघु भी अंदर आ गया। पन्ना ने अवहेलना की दृष्टि से देखकर पूछा, क्यों रघु, तुमने गिरधारी से कोई गाय मांगी है? रघु ने क्षमा प्रार्थना के भाव से कहा, हाँ मांगी तो है, कल लावेगा। पन्ना, रुपये किसके घर से आवेंगे, यह भी सोचा है? रघु, सब सोच लिया है काकी, मेरी यह मुहर नहीं है, इसके पच्चीस रुपये मिल रहे हैं, पांच रुपये बचिया के मुजरा दे दूंगा, बस गाय अपनी हो जाएगी। पन्ना सन्नाटे में आ गई। अब उसका अविश्वासी मन भी रघु के प्रेम और सज्जनता को अस्वीकार न कर सका। बोली, मोहर क्यों बेच देते हो? गाय की अभी कौन सी जल्दी है? हाथ में पैसे हो जाएं तो ले लेना, सूना सूना गला अच्छा न लगेगा। इतने दिनों गाय नहीं रही तो क्या लड़के दूध न पिए? रघु दार्शनिक भाव से बोला, बच्चों के खाने पीने के यही दिन है काकी, इस उम्र में न खाया तो फिर क्या खाएंगे? मुहर पहनना मुझे भी अच्छा नहीं मालूम होता। लोग समझते होंगे कि बाप तो मर गया, इसे मुहर पहनने की सूझी है। भोला महतो गाय की चिंता में ही चल बसे। न रुपए आए न गाय मिली, मजबूर थे। रघु ने यह समस्या कितनी सुगमता से हल कर दी। आज जीवन में पहली बार पन्ना को रघु पर विश्वास आया। बोली, जब बेचना ही है तो अपनी मुहर क्यों बेचोगे? मेरी हंसुली ले जाना। रघु, नहीं काकी, वह तुम्हारे गले में बहुत अच्छी लगती है। मर्दों को क्या मुहरें पहने या न पहने? पन्ना, चल मैं बूढ़ी हुई, अब हंसुली पहनकर क्या करना है? तू अभी लड़का है, तेरा गला अच्छा न लगेगा। रघु मुस्कुराकर बोला, तुम अभी से कैसे बूढ़ी हो गई काकी? गांव में कौन है जो तुम्हारे बराबर है? रघु की सरल आलोचना ने पन्ना को लज्जित कर दिया। उसके रूखे मुरझाए मुख पर प्रसन्नता की लाली दौड़ गई। पांच साल गुजर गए। रघु का सा ईमानदार, मेहनती, बातों का धनी दूसरा किसान गांव में न था। पन्ना की इच्छा के विरुद्ध वह कोई कार्य न करता। जब उसकी उम्र तेईस वर्ष की हो गई तब पन्ना बार बार कहती कि भैया बहू को विदा कर लाओ, कब तक नैहर में पड़ी रहेगी। सब लोग मुझे को बदनाम करते हैं कि यही बहू को नहीं आने देती। मगर रघु टाल देता था। कहता कि अभी क्या जल्दी है। उसे अपनी स्त्री के रंग ढंग का परिचय दूसरों से मिल चुका था। ऐसी औरत को घर में लाकर वह अपने घर की शांति में बाधा नहीं डालना चाहता था। आखिर एक दिन पन्ना ने जिद करके कहा, तो तुम न लाओगे? कह दिया कि अभी कोई जल्दी नहीं है काकी, तुम्हें जल्दी न होगी, मेरे लिए तो जल्दी है। मैं आज ही आदमी भेजती हूँ। पछताओगी काकी, उसका मिजाज अच्छा नहीं है तुम्हारी बला से। जब मैं उससे बोलूंगी ही नहीं तो क्या हवा से लड़ेगी? रोटियां तो बना लेगी ना। मुझे भीतर बाहर सारा काम करना पड़ता है। मैं आज ही उसे बुला ही लेती हूँ। बुलाना चाहती हो तो बुला लो, मगर फिर यह न कहना कि यह मेहरिया को ठीक नहीं करता और उसका गुलाम हो गया है। न कहूंगी, जाकर दो साड़ियां और मिठाइयाँ ले आ। तीसरे दिन मुलिया मैके से आ गई। दरवाजे पर नगाड़े बजे, शहनाइयों की मधुर ध्वनि आकाश में गूंजने लगी। मुंह दिखावे की रस्म अदा हुई। वह इस मरुभूमि में निर्मल जलधारा थी। गेहुआ रंग था, बड़ी बड़ी नुकीली पलकें, कपोलों पर हल्की सुर्खी, आंखों में प्रबल आकर्षण। रघु उसे देखते ही मंत्रमुग्ध हो गया। प्रातःकाल जब वह पानी का घड़ा लेकर चलती तब उसका गेहुआ रंग प्रभात की सुनहरी किरणों से कुंदन का सा हो जाता, मानो उषा अपनी सारी सुगंध, सारा विकास और उन्माद लिए हुए मुस्कुराती भी चली आती हो। मुलिया बैंके से ही जली भुनी आई थी। मेरा शौहर छाती फाड़कर काम करे और पन्ना रानी बनकर बैठे, उसके लड़के रईस ज्यादा बनकर घूमे। मुलिया से यह बर्दाश्त न होगा, वह किसी की गुलामी न करेगी। अपने लड़के तो अपने होते ही नहीं, भाई के किसके होते हैं? जब तक पर नहीं निकलते हैं तब तक रघु को घेरे हुए हैं। जो ही जरा सयाने हुए पर झाड़ कर निकल जाएंगे, बात भी न पूछेंगे।
एक दिन उसने रघु से कहा, तुम्हें इस तरह गुलामी करनी हो तो करो, मुझसे न होगी। रघु, तो फिर क्या करूं तू ही बता, लड़के तो अभी घर का काम करने के लायक भी नहीं है। मुलिया, लड़के रावत के हैं, कुछ तुम्हारे नहीं। यही पन्ना है जो तुम्हें दाने दाने तक को तरसाती थी। सब सुन चुकी हूं मैं। मैं लौंडी बनकर न रहूंगी। रुपए पैसे का हिसाब मुझे नहीं मिलता। न जाने तुम क्या लाते हो और वह क्या करती है। तुम समझते हो रुपए तो घर पर ही हैं, मगर देख लेना तुम्हें एक कौड़ी भी जो मिले। रघु, रुपए पैसे तेरे हाथ में देने लगूं तो दुनिया क्या कहेगी, यह तो सोच। मुलिया, दुनिया चाहे जो कहे, दुनिया के हाथों बिकी नहीं हुई हूं मैं। भाड़ लीप कर भी हाथ काला ही रहेगा, देख लेना। फिर तुम अपने भाइयों के लिए मरो, मैं क्यों मरूं? रघु ने कुछ जवाब न दिया। उसे जिस बात का भय था वह इतनी जल्दी सिर पर आ पड़ी। अब अगर उसने बहुत तथोथंभो किया तो भी साल छह महीने से ज्यादा काम न चल सकेगा। बस आगे यह डोंगा चलता नजर नहीं आता। बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। एक दिन पन्ना ने महुए का सुखावन डाला। बरसात शुरू हो गई थी। बखार में अनाज गीला हो रहा था। मोलिया से बोली, बहू जरा देखती रहना, मैं तालाब से नहा आऊं। मुलिया ने लापरवाही से कहा, मुझे नींद आ रही है, तुम बैठकर देखो। एक दिन न नहाओगी तो क्या हो जाएगा। पन्ना ने साड़ी उतार कर रख दी, नहाने न गई। मोलिया का वार खाली गया। कई दिन बाद एक दिन शाम को पन्ना धान रोपकर लौटी। अंधेरा हो गया था। दिन भर की भूखी थी। आशा थी कि बहू ने रोटी बनाकर रखी होगी, मगर देखा तो यहाँ चूल्हा ठंडा पड़ा हुआ था और बच्चे भूख के मारे तड़प रहे थे। पन्ना ने आहिस्ते से पूछा, आज अभी तक चूल्हा नहीं जला? केदार ने कहा, आज दोपहर को भी चूल्हा नहीं जला काकी, भाभी ने कुछ बनाया ही नहीं। पन्ना, तो तुम लोगों ने क्या खाया? केदार, कुछ नहीं, रात की रोटियां थीं, खन्नू और लक्ष्मण ने खाई, मैंने सत्तू खा लिया। पन्ना, और बहू? केदार, वह पड़ी सो रही है, कुछ नहीं खाया। पन्ना ने उसी वक्त चूल्हा जलाया और खाना बनाने बैठ गई। आटा गूंथती थी और रोती थी। क्या नसीब है, दिन भर खेत में जली, घर आई तो चूल्हे के सामने जलना पड़ा। केदार का चौदहवां साल था। भाभी के रंग ढंग देखकर वह सारी स्थिति समझ रहा था। बोला, काकी, भाभी अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। पन्ना ने चौंक कर पूछा, क्या कुछ कहती थी? केदार, कहती कुछ भी नहीं थी, मगर उनके मन में यही बात है। फिर तुम क्यों नहीं उसे छोड़ देती? हम चाहे जैसे रहें, हमारा भी भगवान है। पन्ना ने दांतों से जीभ दबाकर कहा, चुप, ऐसी बातें मेरे सामने भूल कर कभी न करना। रघु तुम्हारा भाई नहीं, तुम्हारा बाप है। मुलिया से कभी बोलोगे तो समझ लेना मैं जहर खा लूंगी। दशहरे का त्योहार आया। इस गांव से कोस भर दूर एक पूर्वे में मेला लगता था। गांव के सब लड़के मेला देखने चले। पन्ना भी लड़कों के साथ चलने को तैयार हुई, मगर पैसे कहाँ से आए? कुंजी तो मुलिया के पास थी। रघु ने आकर मुलिया से कहा, लड़के मेले को जा रहे हैं, सबको दो दो पैसे दे दो। मुलिया ने त्योरियां चढ़ाकर कहा, पैसे घर में नहीं है।
रघु, अभी तो तेलहन बिका था, क्या इतनी जल्दी रुपए उड़ गए? मुलिया, हाँ उड़ गए। रघु, कहाँ उड़ गए, जरा सुनो, आज त्योहार के दिन लड़के मेला देखने न जाएंगे। मुलिया, अपनी काकी से क्यों नहीं कहते कि पैसे निकालें, गाड़ कर क्या करेंगी? खूंटी पर कुंजी लटक रही थी। रघु ने कुंजी उतारी और चाहा कि संदूक खोले कि मुलिया ने उसका हाथ पकड़ लिया और बोली, कुंजी मुझे दे दो, नहीं तो ठीक ना होगा। खाने को भी चाहिए, कागज किताब को भी चाहिए, उस पर मेला देखने को भी चाहिए। हमारी कमाई इसलिए नहीं है कि दूसरे खाएं और मूछों पर ताव दें। पन्ना ने रघु से कहा, भैया पैसे क्या होंगे, लड़के मेला देखने न जाएंगे। रघु ने झिड़क कर कहा, मेला देखने क्यों न जाएंगे? सारा गांव जा रहा है, हमारे ही लड़के न जाएंगे। यह कहकर रघु ने अपना हाथ छुड़ा लिया और पैसे निकालकर लड़कों को दे दिए। मगर कुंजे जब मुलिया को देने लगा तब उसने उसे आंगन में फेंक दिया और मुंह लपेटकर लेट गई। लड़के मेला देखने भी न गए। इसके बाद दो दिन गुजर गए। मुलिया ने कुछ नहीं खाया, पन्ना भी भूखी रही। रघु कभी इसे मनाता कभी उसे, पर न यह उठती और न ही वह। आखिर रघु ने हैरान होकर मुलिया से पूछा, कुछ मुंह से तो कह, चाहती क्या है? मुलिया ने धरती को संबोधित करके कहा, मैं कुछ नहीं चाहती, मुझे मेरे घर पहुंचा दो। रघु, अच्छा उठ, बना और खा, पहुंचा दूंगा। मुलिया ने रघु की ओर आंखें उठाई। रघु उसकी सूरत देखकर डर गया। वह माधुर्य, वह मोहकता, वह लावण्य गायब हो गया था। दांत निकल आए थे, आंखें फट गई थी और नथुने फड़क रहे थे। अंगारे किसी लाल आंखों से देखकर बोली, अच्छा तो काकी ने यह सलाह दी है, यह मंत्र पढ़ाया है। यहाँ ऐसी कच्ची नहीं हूं मैं, तुम दोनों की छाती पर मूंग दलूंगी। हो किस फेरे में? रघु, अच्छा तो मूंग ही दल लेना, कुछ खा पी लेगी तभी तो मूंग दल सकेगी। मुलिया, अब तो तभी मुंह में पानी डालूंगी जब घर अलग हो जाए, बहुत झेल चुकी, अब नहीं झेला जाता। रघु सन्नाटे में आ गया। एक मिनट तक उसके मुंह से आवाज ही न निकली। अलग होने की कल्पना उसने स्वप्न में भी न की थी। उसने गांव में दो चार परिवारों को अलग होते देखा था। वह खूब जानता था कि रोटी के साथ लोगों के हृदय भी अलग हो जाते हैं, अपने हमेशा के लिए गैर हो जाते हैं। फिर उनमें वही नाता रह जाता है जो गांव के और आदमियों में। रघु ने मन में ठान लिया था कि इस विपत्ति को अपने घर में न आने दूंगा, मगर होने के सामने उसकी एक न चली। आह, मेरे मुंह पर कालिख लगेगी, दुनिया यही कहेगी कि बाप के मर जाने पर दस साल भी एक में निबाह न हो सका। फिर किससे अलग हो जाऊं? जिनको गोद में खिलाया, जिनको बच्चों की तरह पाला, जिनके लिए तरह तरह के कष्ट झेले, उन्हीं से अलग हो जाऊं? अपने प्यारों को घर से निकाल बाहर करूं? उसका गला फंस गया। कांपते हुए स्वर में बोला, तू क्या चाहती है कि मैं अपने भाइयों से अलग हो जाऊं? भला सोच तो, कहीं मुंह दिखाने लायक रहूंगा? मुलिया, तो मेरा इन लोगों के साथ निर्वाह न होगा। रघु, तो तू अलग हो जा, मुझे अपने साथ क्यों घसीटती है? मुलिया, तो मुझे क्या तुम्हारे घर में मिठाई मिलती है? क्या संसार में मेरे लिए जगह नहीं है? रघु, तेरी जैसी मर्जी, जहां चाहे रह, मैं अपने घर वालों से अलग नहीं रह सकता। जिस दिन घर में दो चूल्हे जलेंगे उस दिन मेरे कलेजे के दो टुकड़े हो जाएंगे। मैं यह चोट नहीं सह सकता। तुझे जो तकलीफ हो वह मैं दूर कर सकता हूँ। माल असबाब की मालकिन तू ही है, अनाज पानी तेरे ही हाथ में है। अब क्या रह गया? अगर कुछ काम धंधा नहीं करना चाहती तो मत कर। भगवान ने मुझे समाई दी होती तो मैं तुझे तिनका तक उठाने न देता। तेरे यह सुकुमार हाथ पांव मेहनत मजदूरी के लिए नहीं बनाए गए हैं, मगर क्या करूं, अपना कुछ बस नहीं। फिर भी तेरा जो काम करने का जी न चाहे मत कर, मगर मुझे अलग होने को न कह। मैं तेरे पांव पड़ता हूँ। मुलिया ने सिर से आंचल खिसकाया और जरा समीप आकर बोली, मैं काम करने से नहीं डरती, ना ही बैठे बैठे खाना चाहती हूँ, पर मुझसे किसी की धौंस नहीं सही जाती। तुम्हारी ही काकी घर का कामकाज करती है तो अपने लिए करती है, अपने बाल बच्चों के लिए करती है, मुझ पर कुछ एहसान तो नहीं करती, फिर मुझ पर धौंस क्यों जमाती है? उन्हें अपने बच्चे प्यारे होंगे, मुझे तो तुम्हारा ही आसरा है। मैं अपनी आंखों से यह नहीं देख सकती कि सारा घर तो चैन करे, बच्चे दूध पिएं और जिसके बलबूते पर गृहस्थी बनी हुई है वह मट्ठे को तरसे, कोई उसको पूछने वाला न हो। जरा अपना मुंह तो देखो, कैसी सूरत निकल आई है। औरों के तो चार बरस में पट्ठे तैयार हो जाएंगे, तुम तो दस साल में खाट पर पड़ जाओगे। बैठ जाओ, खड़े क्यों हो? क्या मार कर भागोगे? मैं तुम्हें जबरदस्ती न बांध लूंगी, यह मालकिन का हुक्म नहीं है। सच कहूं, तुम बड़े कटकलेजी हो। मैं जानती कि तुम ऐसे निर्मोही हो तो इस घर में भूल कर भी न आती, आती भी तो मन न लगाती, मगर अब तो तुमसे मन लग गया है। घर भी जाऊं तो मन यहीं रहेगा, और तुम जो हो मेरी बात भी नहीं पूछते हो। मुलिया की ये रसीली बातें रघु पर कोई असर नहीं डालती थी। रुखाई से बोला, मुलिया मुझसे यह ना होगा। अलग होने का ध्यान करते ही मेरा मन जाने कैसा हो जाता है। यह चोट मुझसे नहीं सही जाएगी। मुलिया ने परिहास करके कहा, तो चूड़ियां पहनकर अंदर बैठ लो, लाओ मैं मूछें लगा लूं। मैं तो समझती थी कि तुम में अभी भी कुछ कस बल है, अब देखती हूँ कि तुम तो निरा मिट्टी के लोंदे हो। पन्ना दलान में खड़ी दोनों की बातचीत सुन रही थी। अब उससे न रहा गया। सामने आकर रघु से बोली, जब वह अलग होने पर तुली है तो तुम क्यों उसे जबरदस्ती मिलाए रखना चाहते हो? तुम उसे लेकर रहो, हमारे मालिक भगवान है। जब महतो मर गए थे और कहीं पत्ती भर की छांव न थी, उस वक्त जब भगवान ने निबाह कर दिया तो अब क्या डरना। अब तो भगवान की दया से तीनों लड़के सयाने हो गए हैं, अब कोई चिंता नहीं है।
रघु ने आंसू भरी आंखों से पन्ना को देखकर कहा, काकी तू भी क्या पागल हो गई है? जानती नहीं कि दो रोटियां होते ही मन भी दो हो जाते हैं। पन्ना, जब वह मानती ही नहीं तब तुम क्या करोगे? भगवान की मर्जी होगी तो कोई क्या कर लेगा। प्रारब्ध में जितने दिन एक साथ रहना लिखा था उतने दिन रहे। अब उसकी यही मर्जी है तो यही सही। तुमने मेरे बाल बच्चों के लिए जो कुछ किया वह मैं भूल नहीं सकती। तुमने इनके सिर पर हाथ न रखा होता तो आज न जाने इनकी क्या गति होती, न जाने किसके द्वार पर ठोकरें खाते होते, न जाने कहाँ कहाँ भीख मांगते फिरते। तुम्हारा जस मरते दम तक गाऊंगी। अगर मेरी खाल तुम्हारे जूते बनाने के काम आए तो मैं खुशी से दे दूंगी, चाहे तुमसे अलग हो जाऊं, पर जिस घड़ी पुकारोगे कुत्ते की तरह दौड़ती हुई आऊंगी। यह भूल कर भी न सोचना कि मैं तुमसे अलग होकर तुम्हारा बुरा चेतूंगी। जिस दिन तुम्हारा अनबल मेरे मन में आएगा उस दिन विष खाकर मर जाऊंगी। भगवान करे तुम दूधो नहाओ पूतो फलो। मरते दम तक यही आशीष मेरे रोए रोए से निकलती रहेगी। और अगर लड़के भी अपने बाप के हैं तो मरते दम तक तुम्हारा पोस मानेंगे। यह कहकर पन्ना वहां से रोती हुई चली गई। रघु वहीं मूर्ति की तरह बैठा रहा। आसमान की ओर टकटकी लगी थी और आंखों से आंसू बह रहे थे। पन्ना की बातें सुनकर मुलिया समझ गई कि अपने पौ बारह हैं। चटपट उठी, घर में झाड़ू लगाई, चूल्हा जलाया और कुएं से पानी लेने को चली। उसकी टेक पूरी हो गई थी। गांव में स्त्रियों के दो दल होते हैं, एक बहुओं का, दूसरा सासों का। बहुएं सलाह और सहानुभूति के लिए अपने दल में जाती हैं, सासें अपने दल में जाती हैं। दोनों की पंचायतें अलग होती हैं। मुलिया को कुएं पर दो तीन बहुएं मिल गई। एक ने पूछा, आज तो तुम्हारी बुढ़िया बहुत रोध हो रही थी। मुलिया ने विजय गर्व से कहा, इतने दिनों से घर की मालकिन बनी हुई है, राजपाट छोड़ते किसे अच्छा लगता है? बहन, मैं उनका बुरा नहीं चाहती, लेकिन एक आदमी की कमाई में कहाँ तक बरकत होगी? मेरे भी तो यही खाने पीने पहनने ओढ़ने के दिन हैं। अभी उनके पीछे मरो, फिर उनके बाल बच्चे हो जाएंगे, उनके पीछे मरो, सारी जिंदगी रोते ही कट जाए। एक बहू, बुढ़िया यही चाहती है कि सब जन्म भर उनकी लौंडी बनी रहे, मोटा झोटा खाए और पड़ी रहे। दूसरी बहू, किस भरोसे पर कोई मरे? अपने लड़के तो बात पूछते नहीं, पर आए लड़कों का क्या भरोसा? कल इनके हाथ पैर हो जाएंगे, फिर कौन पूछता है? अपनी अपनी मेहरिया का मुंह देखेंगे, फिर पहले से ही फटकार देना अच्छा है, बाद में कोई कलंक तो न होगा। मुलिया पानी लेकर घर गई, खाना बनाया और रघु से बोली, जाकर नहा आओ, रोटी तैयार है। रघु ने मानो सुना ही नहीं, सिर पर हाथ रखकर द्वार की तरफ ताकता रहा। मुलिया, क्या कहती हूँ, कुछ सुनाई देता है? रोटी तैयार है, जाओ नहा आओ। रघु, सुन तो रहा हूँ, क्या बहरा हो गया हूँ? रोटी तैयार हो तो जाकर खा लो, मुझे भूख नहीं है।
मुलिया ने फिर कुछ न कहा, जाकर चूल्हा बुझा दिया, रोटियां उठाकर छीके पर रख दी और मुंह ढाककर लेट रही। जरा देर में पन्ना आकर बोली, खाना तैयार है तो नहा धोकर खा लो ना, बहू भी भूखी होगी। रघु ने झुंझला कर कहा, काकी तो घर में रहने देगी कि मुंह में कालिख लगाकर कहीं निकल जाऊं। खाना तो खाना ही है, आज न खाऊंगा कल खा लूंगा, लेकिन अभी मुझसे न खाया जाएगा। केदार क्या अभी मदरसे से नहीं आया? पन्ना, अभी तो नहीं आया, आता ही होगा। पन्ना समझ गई कि जब तक वह खाना बनाकर लड़कों को न खिलाएगी और खुद न खाएगी, रघु नहीं खाएगा। इतना ही नहीं, उसे रघु से लड़ाई करनी पड़ेगी और उसे जली कटी सुनानी भी पड़ेगी। उसे यह दिखाना पड़ेगा कि मैं उससे अलग होना चाहती हूँ, नहीं तो वह इसी चिंता में घुल घुल कर प्राण दे देगा। यह सोचकर उसने अलग चूल्हा जलाया और खाना बनाने लगी। इतने में केदार और खन्नू मदरसे से आ गए। पन्ना ने कहा, आओ बेटा खा लो, रोटी तैयार है। केदार ने पूछा, भैया को भी बुला लो ना? पन्ना, तुम आकर खा लो, उसकी रोटी बहू ने अलग बनाई है। खन्नू, जाकर भैया से ना पूछा हूँ। पन्ना, जब उनका जी चाहेगा खा लेंगे, तू बैठकर खा, तुझे इन सब बातों से क्या मतलब? उसका जी चाहेगा तो खाएगा, जी ना चाहेगा तो ना खाएगा। जब वह और उसकी बीवी अलग रहने पर तुले हैं तो उसे कौन मनाए? केदार, तो क्यों अम्मा जी, क्या हम अलग घर में रहेंगे? पन्ना, उनका जी चाहे तो एक घर में रहे, जी चाहे तो आंगन में दीवार डलवा दे। कन्नू ने दरवाजे पर आकर झांका। सामने फूस की झोपड़ी थी, वहीं खाट पर पड़ा रघु नारियल पी रहा था। खन्नू, भैया तो अभी नारियल लिए बैठे हैं। पन्ना, जब जी चाहेगा खाएगा। केदार, भैया ने भाभी को डांटा नहीं? मूलिया अपनी कोठरी में पड़ी सुन रही थी। बाहर आकर बोली, भैया ने नहीं डांटा तो तुम आकर डांटो। केदार के चेहरे का रंग उड़ गया, फिर जबान न खोली। तीनों लड़कों ने खाना खाया और बाहर निकले। लू चलने लगी थी। आम के बाग में गांव के लड़के लड़कियां हवा में गिरे हुए आम चुन रहे थे। केदार ने कहा, आज हम भी आम चुनेंगे, खूब आम गिर रहे हैं। खन्नू, दादा जो बैठे हैं। लक्ष्मण, मैं न जाऊंगा, दादा घुड़क देंगे। केदार, वह तो अब अलग हो गए। लक्ष्मण, तो अब हमको कोई मारेगा तब भी दादा न बोलेंगे। केदार, वाह, तब क्यों न बोलेंगे? रघु ने तीनों लड़कों को दरवाजे पर खड़े देखा, पर कुछ बोला नहीं। पहले तो वह घर से बाहर निकलते ही उन्हें डांट बैठता था, पर आज वह मूर्ति के समान निश्चल बैठा रहा। अब लड़कों को कुछ साहस हुआ, कुछ दूर और आगे बढ़े। रघु अब भी कुछ न बोला। कैसे बोले? वह सोच रहा था कि काकी ने लड़कों को खिला पिला दिया, मुझसे पूछा तक नहीं। क्या उसकी आंखों पर भी पर्दा पड़ गया है? अगर मैंने लड़कों को पुकारा और वह ना आए तो मैं उनका मारपीट तो न सकूंगा। लू में सब मारे मारे फिरेंगे, कहीं बीमार न पड़ जाएं। उसका दिल मसोस कर रह जाता, लेकिन मुंह से कुछ न कह सकता था। लड़कों ने देखा कि यह बिल्कुल नहीं बोलते तो निर्भय होकर चल पड़े। सहसा मुलिया ने आकर कहा, अब तो उठोगे कि अब भी नहीं? जिनके नाम पर फाका कर रहे हो उन्होंने मजे से लड़कों को खिलाया, आप खाया, अब आराम से सो रही है। मोर पिया बात न पूछे, मोर सुहागी ना हो, एक बार भी तो मुंह से न फूटा कि चलो भैया खा लो। रघु को इस समय मर्मांतक पीड़ा हो रही थी। मुलिया के इन कठोर शब्दों ने घाव पर नमक छिड़क दिया। दुखित नेत्रों से देखकर बोला, तेरी जो मर्जी थी वही हुआ, अब जा ढोल बजा। मुलिया, नहीं, तुम्हारे लिए थाली परोसे बैठी है। रघु, मुझे चिढ़ा मत, तेरे पीछे मैं भी बदनाम हो रहा हूँ। जब तू किसी की होकर नहीं रहना चाहती तो दूसरों को क्या गरज कि तेरी खुशामद करे। जा काकी से पूछ कि लड़के आम चुनने गए हैं, उन्हें पकड़ लाऊं। मुलिया अंगूठा दिखाकर बोली, यह जाता है, तुम्हें सौ बार गरज हो जाकर पूछो। इतने में पन्ना भी भीतर से निकल आई। रघु ने पूछा, लड़के बगीचे में चले गए काकी, लू चल रही है। पन्ना, अब उनका कौन पूछता रहे, बगीचे में जाएं, पेड़ पर चढ़ें या पानी में डूबें, मैं अकेली क्या क्या करूं? रघु, जाकर पकड़ लाऊं? पन्ना, जब तुम्हें अपने मन से नहीं जाना तो फिर मैं जाने को क्यों कहूं? तुम्हें रोकना होता तो तुम रोकते नहीं, तुम्हारे सामने ही तो गए थे। पन्ना की बात भी न पूरी हुई कि रघु ने नारियल कोने में रख दिया और बाग की तरफ चला। रघु लड़कों को लेकर बाग से लौटा तो देखा मुलिया अभी तक झोपड़े के द्वार पर ही खड़ी है। बोला, तू जाकर खा क्यों नहीं लेती? मुझे इस बेला भूख नहीं है। मुलिया ऐंठ कर बोली, हाँ भूख क्यों लगेगी, भाइयों ने खाया वह तुम्हारे पेट में पहुंच ही गया होगा। रघु ने दांत पीस कर कहा, मुझे जला मत मुलिया, अच्छा न होगा, खाना कहीं भागा नहीं जाता, एक बेला न खाऊंगा तो मर न जाऊंगा। तू क्या समझती है कि आज घर में छोटी बात हो गई? तूने घर में चूल्हा नहीं जलाया है, मेरे कलेजे में आग लगाई है। मुझे घमंड था कि चाहे कुछ भी हो जाए पर मेरे घर में फूट का रोग ना आने पाएगा, पर तूने मेरा घमंड चूर चूर कर दिया। परालब्ध की बात ही क्या। मुलिया तन कर बोली, सारा मोह छोह तुम्ही को तो है, मैं तो किसी को तुम्हारी तरह बेसुरते नहीं देखती। रघु ने ठंडी सांस खींचकर कहा, मुलिया घाव पर नमक न छिड़क, तेरे ही कारण मेरी पीठ में धूल लग रही है। मुझे इस गृहस्थी का मोह न होगा तो किसे होगा? मैंने ही तो मर मर कर इसे जोड़ा है। जिनको गोद में खिलाया वही अब मेरे पट्टीदार होंगे। जिन बच्चों को मैं डांटता था उन्हें आज कड़ी आंखों से देख भी नहीं सकता। उनके भले के लिए कोई बात करूं तो दुनिया यही कहेगी कि अपने भाइयों को लूटे लेता है। जा, मुझे छोड़ दे, अभी मुझसे न खाया जाएगा। मुलिया, मैं कसम रख दूंगी, नहीं तो चुपके से चले चलो। रघु, देख अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, अपना हट छोड़ दे। मुलिया, हमारा ही लहू पिए जो खाने न उठे। रघु ने कानों पर हाथ रखकर कहा, यह तूने क्या किया मुलिया, मैं तो उठ ही रहा था, चल खा लूं, नहाने धोने कौन, लेकिन इतना कहे देता हूँ कि चाहे चार की जगह छह रोटियां खा जाऊं, चाहे तू मुझे घी के मटके में ही क्यों न डुबो दे, पर यह दाग मेरे दिल से न मिटेगा।
मुलिया, दाग साग सब मिट जाएगा। पहले पहल सबको ऐसा ही लगता है। देखते नहीं हो उधर कैसी चैन की बंसी बज रही है। वह तो मना ही रही थी कि किसी तरह सब अलग हो जाए। अब वह पहले किसी चांदी तो नहीं है कि घर में जो कुछ आवे सब गायब, अब क्यों हमारे साथ रहने लगी? रघु ने आहत स्वर में कहा, इसी बात का तो मुझे गम है। काकी से मुझे ऐसी आशा न थी। रघु खाना खाने बैठा तो कौर विष के घूंट सा लगता था। जान पड़ता था कि रोटियां भूसी है, दाल पानी सी लगती, पानी कंठ के नीचे न उतरता था, दूध की तरफ तो देखा तक नहीं। दो चार ग्रास खाकर उठ गया, जैसे किसी प्रियजन के श्राद्ध का भोजन हो। रात का भोजन भी उसने इसी तरह किया। भोजन क्या किया, कसम पूरी की। रात भर उसका चित्त उद्विग्न रहा। एक अज्ञात शंका उसके मन पर छाई हुई थी, जैसे भोला महतो द्वार पर बैठा रो रहा हो। वह कई बार चौंक कर उठता। ऐसा जान पड़ता भोला उसकी ओर तिरस्कार की आंखों से देख रहा है। वह दो जून भोजन करता था, पर जैसे शत्रु के घर। भोला की शोकमग्न मूर्ति आंखों से उतरती ही न थी। रात को उसे नींद न आती थी। वह गांव में निकलता तो इस तरह मुंह चुराए, सिर झुकाए, मानो गो हत्या की हो। पांच साल गुजर गए। रघु अब दो लड़कों का बाप था। आंगन में दीवार खिंच गई थी, खेतों में मेढ़े डाल दी गई थी और बैल बछिए बांट दिए गए थे। केदार की उम्र अब उन्नीस की हो गई थी। उसने पढ़ना छोड़ दिया था और खेती का काम करता था। खन्नू गाय चराता था। केवल लक्ष्मण अब मदरसे जाता था। पन्ना और मुलिया दोनों एक दूसरे की सूरत से जलती थी। मुलिया के दोनों लड़के बहुधा पन्ना के ही पास रहते। वही उन्हें उपटन मलती, वही काजल लगाती, वही गोद में लिए फिरती। मगर मुलिया के मुंह से अनुग्रह का एक शब्द भी न निकलता। न ही पन्ना ही इसकी इच्छुक थी। वह जो कुछ करती निर्व्याज भाव से करती। उसके दो दो लड़के अब कमाऊ हो गए थे। लड़की खाना पका लेती थी, वह खुद ऊपर का कामकाज कर लेती थी। इसके विरुद्ध रघु अपने घर का अकेला था। वह भी दुर्बल, अशक्त और जवानी में बूढ़ा। अभी आयु तीस वर्ष से अधिक की न थी, लेकिन बाल खिचड़ी हो गए थे, कमर भी झुक चली थी, खांसी ने जीर्ण कर रखा था। देखकर दया आती थी। और खेती पसीने की वस्तु है। खेती की जैसी सेवा होनी चाहिए वह उससे नहीं हो पाती थी। फिर अच्छी फसल कहाँ से आती? कुछ ऋण भी हो गया था। वह चिंता और भी मारे डालती थी। चाहिए तो था कि अब उसे कुछ आराम मिलता। इतने दिनों के निरंतर परिश्रम के बाद सिर का बोझ कुछ हल्का होता, लेकिन मुलिया की स्वार्थपरता और अदूरदर्शिता ने लहराती हुई खेती उजाड़ दी। अगर सब एक साथ रहते तो वह अब तक पेंशन पा जाता। मजे से द्वार पर बैठा हुआ नारियल पीता, भाई काम करते वह सलाह देता, मैं तो बना फिरता, कहीं किसी के झगड़े चुकाता, कहीं साधु संतों की सेवा करता। यह अवसर हाथ से निकल गया। अब तो चिंता भार दिनों दिन बढ़ता जाता था। आखिर उसे धीमा धीमा ज्वर रहने लगा।
हृदयशूल, चिंता, कड़े परिश्रम और अभाव का यही पुरस्कार है। पहले कुछ परवाह न की, समझा आप ही आप अच्छे हो जाएंगे, मगर कमजोरी बढ़ने लगी तो दवा की फिक्र हुई। जिसने जो बता दिया खा लिया। डॉक्टरों और वैद्यों के पास जाने का सामर्थ्य कहाँ, और सामर्थ्य हो भी तो रुपया खर्च करने के सिवाय और नतीजा ही क्या था। जीर्ण ज्वर की औषधि आराम और पुष्टिकारक भोजन है। न वह बसंत मालती का सेवन कर सकता था और न आराम से बैठकर बलवर्धक भोजन कर सकता था। कमजोरी बढ़ती ही गई। पन्ना को अवसर मिलता तो वह आकर उसे देख जाती और तसल्ली देती, लेकिन लड़के अब रघु से बात भी न करते थे। दवा दारू तो क्या करते, उसका मजाक ही उड़ाते थे। भैया समझते थे कि हम लोगों से अलग होकर सोने और ईंट रख लेंगे। भाभी समझती थी कि सोने से लद जाऊंगी। अब देखें कौन पूछता है। सिसक सिसक कर न मरे तो कह देना। बहुत हाय हाय करना भी अच्छा नहीं होता। आदमी उतना काम करे जितना हो सके, यह नहीं कि रुपये के लिए जान दे दे। पन्ना कहती, रघु बेचारे का क्या दोष है? केदार कहता, चल मैं खूब समझता हूँ, भैया की जगह मैं होता तो डंडे से बात करता। मजाक थी कि औरत यूं जिद करती? यह सब भैया की ही चाल थी, सब सदी बदी बात थी। आखिर एक दिन रघु का टिमटिमाता हुआ जीवन दीपक बुझ गया। मौत ने सारी चिंताओं का अंत कर दिया। अंत समय में उसने केदार को बुलाया था, पर केदार को ऊख में पानी देना था। डरा कि कहीं दवा के लिए न भेज दे, बहाना बना दिया। मुलिया का जीवन अंधकार में हो गया। जिस भूमि पर उसने मंसूबों की दीवार खड़ी की थी वह नीचे से खिसक गई। जिस खूंटे के बल पर वह उछल रही थी वह उखड़ गया। गांव वालों ने कहना शुरू किया, ईश्वर ने कैसा तत्काल दंड दिया, बेचारी मारे लाज के अपने दोनों बच्चों को लिए रोया करती। गांव में किसी को मुंह दिखाने का साहस न होता। प्रत्येक प्राणी उसे यह कहता हुआ मालूम होता कि मारे घमंड के धरती पर पाँव न रखती थी, आखिर सजा मिली कि नहीं? अब इस घर में कैसे निर्वाह होगा? वह किसके सहारे रहेगी? किसके बल पर खेती होगी? बेचारा रघु बीमार था, दुर्बल था, पर जब तक जीता रहा अपना काम करता रहा। मारे कमजोरी के कभी कभी सिर पकड़कर बैठ जाता और जरा दम लेकर फिर हाथ चलाने लगता। सारी खेती तहस नहस हो रही थी, उसे कौन संभालेगा? अनाज की डांटें खलियान में पड़ी हुई, ऊख अलग सूख रही थी। वह अकेली क्या क्या करेगी? फिर सिंचाई अकेले आदमी का तो काम नहीं है। तीन तीन मजदूर को कहाँ से लाए? गांव में मजदूर थे ही कितने, आदमियों के लिए खींचातानी हो रही थी। क्या करे क्या न करे। इस तरह तेरह दिन बीत गए। क्रियाकर्म से छुट्टी मिली। दूसरे ही दिन सवेरे मुलिया ने दोनों बालकों को गोद में उठाया और अनाज मारने चली गई। खलिहान में पहुंचकर उसने एक को तो पेड़ के नीचे नर्म घास के बिस्तर पर सुला दिया और दूसरे को वहीं बैठाकर अनाज मारने लगी। बैलों को हाँकती थी और रोती थी। क्या इसीलिए भगवान ने उसको जन्म दिया था? देखते देखते क्या से क्या हो गया। इन्हीं दिनों पिछले साल भी अनाज मारा गया था। वह रघु के लिए लोटे में शरबत और मटर की घुगनी लेकर आई थी।
आज न कोई उसके आगे है, न कोई पीछे। लेकिन किसी की लौंडी तो नहीं हूँ। उसे अलग होने का अब भी पछतावा न था। एकाएक छोटे बच्चे का रोना सुनकर उसने उधर ताका तो बड़ा लड़का उसे चुमकार रहा था। भैया चुप रहो, तुम चुप रहो। धीरे धीरे उसके मुंह पर हाथ फेरता और चुप कराने के लिए विकल था। जब बच्चा किसी तरह चुप न हुआ तो वह खुद उसके पास लेट गया और उसे छाती से लगाकर प्यार करने लगा। मगर जब यह प्रयत्न भी न सफल हुआ तो वह भी रोने लगा। उसी समय पन्ना दौड़ी आई और छोटे बालक को गोद में उठाकर प्यार करती हुई बोली, लड़कों को मुझे क्यों न दे आई बहू? हाय हाय, बेचारा धरती पर पड़ा लोट रहा है। जब मैं मर जाऊं तो जो चाहे करना, अभी तो मैं जीती हूँ। अलग हो जाने से बच्चे तो अलग नहीं हो गए। मुलिया ने कहा, तुम्हें भी तो छुट्टी नहीं थी अम्मा, क्या करती? पन्ना, तो तुझे यहाँ आने की ऐसी क्या जल्दी थी? डांट मर ना जाती? तीन तीन लड़के तो हैं, किस दिन काम आएंगे? केदार तो कल ही मारने को कह रहा था, पर मैंने कहा पहले ऊख में पानी दे लो, फिर आज मारना। मड़ाई तो दस दिन बाद भी हो सकती है। ऊख की सिंचाई न हुई तो ऊख सूख जाएगी। कल से पानी चढ़ा हुआ है, परसों तक खेत पुर जाएगा, तब मड़ाई हो जाएगी। तुझे विश्वास ना आएगा, जब से भैया मरे हैं केदार को बड़ी चिंता हो रही है। दिन में सौ सौ बार पूछता है, भाभी बहुत रोती तो नहीं है? देख लड़के भूखे तो नहीं? कोई लड़का रोता है तो दौड़ा आता है, देख अम्मा क्या हुआ, बच्चा क्यों रोता है? कल रोकर बोला, अम्मा मैं जानता कि भैया इतनी जल्दी चले जाएंगे तो उनकी कुछ सेवा कर लेता। कहाँ जगाए जगाए उठता था, अब देखती हो पहर रात से उठकर काम में लग जाता है। खन्नू कल जरा सा बोला कि पहले हम अपनी ऊख में पानी दे लेंगे तब भैया की ऊख में देंगे। इस पर केदार ने ऐसा डांटा कि खन्नू के मुंह से फिर बात ही न निकली। बोला, कैसी तुम्हारी और कैसी हमारी ऊख? भैया ने जिला न लिया होता तो आज या तो मर गए होते थे या कहीं भीख मांग रहे होते। आज तुम बड़े ऊख वाले बने हो। यह उन्हीं का पुनः प्रताप है कि आज भले आदमी बने बैठे हो। परसों रोटी खाने को बुलाने गई तो मड़ैया में बैठा रो रहा था। पूछा क्यों रोता है? तो बोला, अम्मा भैया इसी अलग्योझा के दुख से तो मर गए, नहीं तो अभी उनकी उम्र ही क्या थी। यह उस वक्त न सूझा, नहीं तो उनसे क्यों बिगाड़ करते। यह कहकर पन्ना ने मुलिया की ओर संकेतपूर्ण दृष्टि से देखकर कहा, वह तुम्हें अलग न रहने देगा बहू। कहता है भैया हमारे लिए मर गए तो हम भी उनके बाल बच्चों के लिए मर जाएं। मुलिया के आंखों में आंसू थे। पन्ना की बातों में आज सच्ची वेदना, सच्ची सांत्वना, सच्ची चिंता भरी हुई थी। मुलिया का मन कभी उसकी ओर इतना आकर्षित न हुआ था, जिनसे उसे व्यंग और प्रतिकार का भय था। वे इतने दयालु, इतने शुभेच्छु हो गए। आज पहली बार उसे अपनी स्वार्थपरता पर लज्जा आई। पहली बार आत्मा ने अलग्योझे पर धिक्कारा।
इस घटना को हुए पांच साल गुजर गए। पन्ना आज बूढ़ी हो गई है। केदार घर का मालिक है, मुलिया घर की मालकिन। खन्नू और लक्ष्मण के विवाह हो चुके हैं, मगर केदार अभी तक कुंवारा है। कहता है मैं विवाह न करूंगा। कई जगहों से बातचीत हुई, कई सगाइयां आई, पर उसने हामी न भरी। पन्ना ने कंपे लगाए, जाल फैलाए, पर वह फंसा नहीं। कहता औरतों से कौन सुख, मेहरिया घर में आई और आदमी का मिजाज बदला, फिर जो कुछ है वह मेहरिया ही है। माँ बाप भाई बंधु सब पर आए। जब भैया जैसे आदमी का मिजाज बदल गया तो फिर दूसरों की क्या गिनती। दो लड़के भगवान ने दिए हैं, और क्या चाहिए। बिन ब्याह किए दो बेटे मिल गए, इससे बढ़कर और क्या होगा। जिसे अपना समझो वह अपना है, जिसे गैर समझो वह गैर है। एक दिन पन्ना ने कहा, तेरा वंश कैसे चलेगा? केदार, मेरा वंश तो चल रहा है, दोनों लड़कों को अपना ही समझता हूँ। पन्ना, समझने पर ही है तो तू मुलिया को भी अपनी मेहरिया समझता होगा। केदार ने झेपते हुए कहा, तुम तो गाली देती हो अम्मा। पन्ना, गाली कैसी, तेरी भाभी ही तो है। केदार, मेरे जैसे लठ गवार को वह क्यों पूछने लगी? पन्ना, तू करने को कह तो मैं उससे पूछूं। केदार, नहीं मेरी अम्मा, कहीं रोने गाने न लगे। पन्ना, तेरा मन हो तो मैं बातों बातों में उसके मन की थाह लूं। केदार, मैं नहीं जानता, जो चाहे कर। पन्ना केदार के मन की बात समझ गई। लड़के का दिल मुलिया पर आया हुआ है, पर संकोच और भय के मारे कुछ नहीं कहता। उस दिन उसने मुलिया से कहा, क्या करूं बहू, मन की लालसा मन में ही रह जाती है। केदार का घर भी बस जाता तो मैं निश्चिंत हो जाती। मुलिया, वह तो करने को कहते ही नहीं। पन्ना, कहता है ऐसी औरत मिले जो घर से मेल रखे तो करूं। मुलिया, ऐसी औरत कहाँ मिलेगी, कहीं ढूंढो। पन्ना, मैंने तो ढूंढ लिया है। मुलिया, सच? किस गांव की है? पन्ना, अभी न बताऊंगी, मुदा यह जानती हूँ कि उससे केदार की सगाई हो जाए तो घर बन जाए और केदार की जिंदगी भी सुफल हो जाए। न जाने लड़की मानेगी कि नहीं। मुलिया, मानेगी क्यों नहीं अम्मा, ऐसा सुंदर कमाऊ सुशील वर और कहाँ मिल सकता है। उस जन्म का कोई साधु महात्मा है, नहीं तो लड़ाई झगड़े के डर से कौन बिन ब्याह रहता है। कहाँ रहती है, मैं जाकर उसे मना लाऊंगी। पन्ना, तू चाहे तो उसे मना ले, तेरे ही ऊपर है। मुलिया, मैं आज ही चली जाऊंगी अम्मा, उसके पैरों पकड़कर मना लाऊंगी। पन्ना, बता दूं, वह तू ही है। मुलिया लजाकर बोली, तुम तो अम्मा जी गाली देती हो। पन्ना, गाली कैसी, देवर ही तो है। मुलिया, मुझ जैसी बुढ़िया को वह क्यों पूछने लगे? पन्ना, वह तुझी पर दांत लगाए बैठा है, तेरे सिवाय उसे और कोई भाती ही नहीं। डर के मारे कहता नहीं, पर मैं उसके मन की बात जानती हूँ। वैधव्य के शोक से मुरझाया हुआ मुलिया का पीत वदन कमल की भांति अरुण हो उठा।
दस वर्षों में जो कुछ खोया था, वह इसी एक क्षण में मानव ब्याज के साथ उसे मिल गया। वही लावण्य, वही विकास, वही आकर्षण, वही लोच। धन्यवाद।